तो गाइस यार काफी टाइम से अगर तुम BGMI खेल रहे हो लेकिन स्टिल तुमने कॉन्क्यूरर नहीं किया है, तुम्हारे पास कॉन्क्यूरर का टाइटल नहीं है, तुम्हारे पास कॉन्क्यूरर का फ्रेम नहीं है, तो देखो अगर तुम्हें कोई दिक्कत नहीं होती है ना इन सब चीजों से तो कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर तुम चाहते हो कि तुम्हारे पास भी वो टाइटल हो, तुम भी अपने दोस्तों को बोल पाओ कि भाई मैंने भी कॉन्क्यूरर पुश किया हुआ है, मेरे पास भी कॉन्क्यूरर का फ्रेम है, तो अगर तुम भी चाहते हो कि तुम भी कॉन्क्यूरर फटाफट से कर लो तो ये वीडियो के अंत तक देखना है। यहाँ पे छोटी मोटी जो भी चीजें होती हैं कॉन्क्यूरर पुश करने के लिए वो मैं तुम्हें आज बताने वाला हूँ। तो शुरू करते हैं आज की वीडियो को without wasting any more time, let's get started. तो गाइस यार कॉन्क्यूरर करने से पहले तुम्हें सोच लेना है कि तुम्हें कॉन्क्यूरर करना किसमें है। लाइक तुम्हारे पास तीन ऑप्शन होते हैं, सोलो, डुओ एंड स्क्वाड। अब स्क्वाड की अगर सबसे पहले बात करें तो स्क्वाड में तुम्हें चाहिए तीन बंदे तुम्हारे अलावा। ये जो बंदे हैं ना गाइस ये परमानेंट बंदे होने चाहिए, लाइक तुम्हारे साथ डेली खेलने वाले ये कुछ दिन के लिए जब तक तुम्हारा कॉन्क्यूरर नहीं लग जाता है। अगर तुम रैंडम बंदों के साथ खेलते हो, तुम्हारी प्रॉपर एक स्क्वाड नहीं है, तो I don't think कि तुम स्क्वाड में कॉन्क्यूरर कर पाओगे। क्योंकि जैसा कि तुम्हें सभी को पता है कि आजकल कॉम्पिटिशन नेक्स्ट लेवल हो गया है, सबके पास अच्छा खासा डिवाइस आ गया है, सबको खेलना आ गया है। तो यहाँ पे ना अगर तुम प्रॉपर स्क्वाड के साथ नहीं खेलोगे ना तो तुम्हें कोई भी बंदा है ना मार के चले जाएंगे, तुम्हारी अच्छे खासी माइनस लगेगी एंड ऐसे में तुम कॉन्क्यूरर नहीं कर पाओगे। अभी सेकंड ऑप्शन हमारे पास आता है डुओ कॉन्क्यूरर का। तो डुओ कॉन्क्यूरर गाइस मुझे पर्सनली सबसे बेस्ट लगता है, क्योंकि जब सीजन 11 था ना, जब pubgmobile हुआ करता था, उस टाइम पे मैंने सीजन 11 पे किया था एंड लिटरली गाइस उस टाइम पे चीटर्स भी इतने होते थे, लेकिन क्योंकि मैंने डुओ में किया था। अब देखो डुओ की बात करें अगर तो सबका एक ना एक दोस्त तो ऐसा होगा ही गेम में जिसके साथ तुम हमेशा खेलते हो। ऐसे दोस्त के साथ अगर कॉन्क्यूरर पुश करोगे ना तो ईजिली तुम्हारा कॉन्क्यूरर हो जाएगा, क्योंकि सीजन 11 में मैंने भी इसी बंदे के साथ जिसके साथ तुम अब ये क्लिप्स देख रहे हो ना, इसी के साथ मैंने कॉन्क्यूरर पुश किया था। अगर तुम्हारा कोई ऐसा दोस्त है जिसके साथ तुम बहुत टाइम से खेल रहे हो, तुम्हारी सिनर्जी अच्छी उस दोस्त के साथ और वो खेलता भी रहता है, तो तुम उसके साथ कॉन्क्यूरर पुश करो, तुम्हारा इजीली हो जाएगा। अब थर्ड ऑप्शन की अगर बात करें तो वो रहता है सोलो। अब देखो गाइस मैं ऐसा बंदा हूं ना कि मुझे पर्सनली एक बंदा चाहिए ही चाहिए, एक दोस्त चाहिए ही चाहिए खेलने के लिए, वरना मैं बोर हो जाता हूँ गेम में बहुत जल्दी। लेकिन अब काफी लोग ऐसे भी होंगे जिनको थोड़ा सा टाइम मिलता है, तो जब भी उन्हें टाइम मिलता है वो खेल लेते हैं अकेले अकेले, या फिर जिनको लिमिटेड टाइम के लिए फोन मिलता है वो भी अकेले अकेले खेल लेते हैं। तो अगर तुम्हें इस चीज़ से फर्क नहीं पड़ता है कि तुम अकेले खेलोगे तो सोलो भी गाइस काफ़ी ज़्यादा सही रहता है। लेकिन सोलो में ये दिक्कत है कि अगर तुम मर गए तो तुम्हें बचाने वाला कोई नहीं रहेगा। बट अभी रिकॉल्स है ना इतने आ चुके हैं तो सोलो भी ईजी हो चुका है। तो सोलो में अगर तुम कर सकते हो तो सोलो तुम्हारे लिए बेस्ट चीज़ रहने वाली है। तो चलो गाइस अभी बात करते हैं कि अगर तुम कॉन्क्यूरर रैंक पुश करने वाले हो तो तुम्हें कितना खेलना पड़ेगा एंड जो रैंकिंग सिस्टम है वो कैसे काम करता है। तो गाइस देखो जब भी नया सीजन आता है ना तो शुरू के जो चार दिन होते हैं, तीन दिन होते हैं, वो सबसे ज्यादा क्रूशल होते हैं। उनमें जो तुम्हारे मैचेस है वो सबसे ज्यादा बढ़िया जाने चाहिए। जितनी जल्दी तुम अपना जो टीयर है वो एस तक ले जाओगे ना तो तुम्हें उतने चांसेस ज्यादा रहेंगे कि तुम्हें कॉन्क्यूरर मिल जाएगा इस सीजन। जैसे जैसे तुम ज्यादा देर करते जाते हो ना तो तुम्हारे जो पॉइंट्स है वो बढ़ते जाते हैं, क्योंकि और लोग तो तुमसे अच्छा खेल रहे हैं, और लोग तो ज्यादा खेल रहे हैं। तो धीरे धीरे जो लोग अच्छा खेल रहे हैं उनके पॉइंट्स बढ़ते जाते हैं, तो कॉन्क्यूरर का जो थ्रेशोल्ड होता है, जो कॉन्क्यूरर का एक लेवल होता है वो भी बढ़ते जाता है। तो अगर तुम चाहते हो कि तुम फटाफट से कॉन्क्यूरर कर पाओ तो तुम्हें शुरू के जो सीजन के तीन दिन होते हैं ना, चार दिन होते हैं ना, उन दिनों में तुम्हें बहुत ज़्यादा खेलना पड़ेगा। लाइक जो सिक्स आवर्स की जो लिमिट है ना वो तुम्हें पूरी कर देनी है और जितने ज़्यादा हो सके उतनी ज़्यादा प्लस लेनी है अच्छे अच्छे मैचेस निकाल के। एंड तुम ज़्यादा खेल नहीं सकते हो ना, तो जितने मैच खेल रहे हो उनमें ज़्यादा से ज़्यादा लाइक चिकन लेने की कोशिश करो, किल्स लेने की कोशिश करो। एंड अगर तुम बहुत अच्छा खेलते हो तो तुम थोड़े से ज़्यादा दिन में भी CONQUEROR कर पाओगे। अगर मेरी बात करो तो सीज़न 11 में मैंने सीज़न जब ख़त्म होने वाला था ना तब मेरा CONQUEROR हुआ था, क्योंकि जो चीटर्स थे वो बहुत ही ज़्यादा थे। तो लिटरली पूरे सीज़न में खेलते रहा। जब सीज़न ख़त्म होने वाला था, जब सीज़न ख़त्म होने में एक या दो दिन बचे थे, तब जाके मेरा CONQUEROR लगा। तो ऐसे मुझे फ्रेम मिला था, बहुत ज़्यादा स्ट्रगल किया था मैंने। एंड उस टाइम पे ये कोई मोड वगैरह भी नहीं हुआ करते थे, तो रिकॉल वगैरह का जो सिस्टम है ना वो उस टाइम पे होता नहीं था, बहुत ज़्यादा हार्ड था। लेकिन अभी रिकॉल्स की वजह से है ना बहुत ज़्यादा ईजी हो गया है CONQUEROR पुश करना। तो शुरू के तीन चार दिन बहुत अच्छे से खेल लो एंड तुम्हें ईजिली फ्रेम मिल जाएगा। बाकी गाइस अगर रैंकिंग सिस्टम की बात करें तो सर्वर में जो टॉप 500 बंदे होते हैं, जो तुम्हारी रैंक होती है ना वो अगर 500 के अंडर आ जाएगी ना तो तुम्हें उसी रात जो है ना लाइक सुबह हमारा सर्वर जो है वो रीसेट होता है, और जब रीसेट होता है ना सर्वर सुबह पाँच बजे, उस टाइम पे तुम्हारी जो रैंक है वो अंडर 500 रहनी चाहिए। अगर तुम्हारी रैंक रह जाती है तो तुम्हें CONQUEROR का जो फ्रेम है, टाइटल है, वो मिल जाता है। लेकिन CONQUEROR लगने के बाद गाइस तुम्हें पांच मैचेस जो है ना वो CONQUEROR टीयर पे खेलने पड़ते हैं, और उसी के बाद जो तुम्हारा टाइटल है, जो तुम्हारा फ्रेम है, वो परमानेंट मिलता है तुम्हें। तो जब भी CONQUEROR कर रहे हो तो ये गलती मत करना, क्योंकि बहुत सारे लोग सोचते हैं ना कि अभी तो CONQUEROR मिल चुका है और अब माइनस लगवाते हैं फटाफट से, क्योंकि बहुत ज़्यादा सेफ खेल के ना मन करता है कि अब जो है रश करके खेले, और इसी चक्कर में उनका जो CONQUEROR है वो हो जाता है, लेकिन उन्हें जो टाइटल है, फ्रेम है, वो नहीं मिल पाता उस सीजन में। तो इस चीज़ का तो तुम्हें ध्यान रखना ही है। बाकी अगर तुम 500 से नीचे भी ले आते हो रैंक, लाइक टॉप 100 में ले आते हो, तो तुम पूरे सर्वर में शो होने वाले हो। जहाँ पे तुम रैंक वगैरह देखते हो ना, टॉप 100 जो होता है वहाँ पे तुम आ जाओगे। एंड वहाँ पे आने के बाद तो तुम्हारे मज़े ही मज़े हैं। तुम अपने दोस्तों को दिखा के फ्लेक्स कर सकते हो कि भाई मैं टॉप 100 में हूँ। बाय द वे जब मैंने सीजन 11 में किया था ना CONQUEROR, यहाँ पे तुम स्क्रीनशॉट भी देख सकते हो, मैंने इंस्टा पे उस टाइम पे शेयर किया था। तो यहाँ पे तो मैंने कोई भी रैंकिंग वगैरह अचीव नहीं करी थी, क्योंकि जैसा कि तुम्हें पता है कि सीजन खत्म होने वाला था, तो मुझे मिल गया CONQUEROR, वही बड़ी बात थी मेरे लिए। लेकिन इसके बाद मैंने एक बार और CONQUEROR पुश किया, जब है ना हमारा जो कोरियन PUBG है वो हम खेला करते थे, क्योंकि जो pubgmobile है ना वो इंडिया में बैन हो चुका था। तो इस बार मैंने कोरियन PUBG में अपनी रैंक पुश करी, और ये भी मैंने डुओ में करी सेम टीममेट के साथ। लेकिन इस बार मेरी जो रैंक्स थी वो कुछ 13 या 14 पे थी, लाइक पूरे सर्वर में मैं ना 13 या 14 नंबर पे था। लेकिन उसका स्क्रीनशॉट मेरे पास नहीं है, लेकिन थोड़ी सी नीचे वाली रैंक का स्क्रीनशॉट तुम यहाँ पे देख सकते हो। एंड जैसा कि तुम पढ़ सकते हो कि मैं रैंक पुश से बहुत ज़्यादा पक चुका था, इसलिए मैंने हैशटैग वन नहीं किया। बाय द वे उस टाइम पे गाइस सारे जो सर्वर्स है वो हुआ करते थे, लाइक अभी तुम BGMI खेलते हो तो यहाँ पे सिर्फ इंडियन प्लेयर्स आते हैं, लेकिन उस टाइम पे सारे जो देश है, सारी जो कंट्रीज है उसके प्लेयर्स हुआ करते थे। इंडोनेशिया के बंदे बहुत अच्छा खेला करते थे, कभी कभी पाकिस्तानी बंदे आते थे जो बहुत ज़्यादा अच्छा खेला करते थे। उस टाइम पे तो कॉम्पिटिशन है ना वो नेक्स्ट लेवल हुआ करता था। बाकी अभी है ना कॉम्पिटिशन भाई इतना ज़्यादा नहीं है, लेकिन जो कैंपर्स है वो बहुत ज़्यादा है एंड सभी लोग DBS लेके बैठ जाते हैं। तो अगर DBS लेके कोई कैंप कर रहा है तो भाई देखो बहुत ज़्यादा मुश्किल होने वाला है। तो इस चीज़ की जो दिक्कत है ना वो अभी होते रहती है CONQUEROR पुशर्स को।
बाकी गाइस आगे चल के अगर बात करें तो देखो अभी तक मैंने तुम्हें समझा दिया कि रैंकिंग सिस्टम कैसे काम करता है, तुम्हें सोलो करना है, डुओ करना है, स्क्वाड करना है, वो चीज़ें कैसे काम करती है। लेकिन अभी स्ट्रैटेजी की अगर बात करें ना, तो एक स्ट्रैटेजी जो मैंने सबसे पहले CONQUEROR जब सीजन 11 में मैंने किया था उस टाइम पे यूज़ करी थी, वो ये थी कि मैं कैंप करके खेल लूँ। अब हाँ, मैंने अभी ये बोला कि सब लोग BGMI में कैंप करते हैं और अब मैं खुद बोल रहा हूँ कि मैं भी उस टाइम पे कैंप कर रहा हूँ। लेकिन गाइस उस टाइम पे चीटर्स इतने ज़्यादा थे ना, लाइक हर एक बंदा चीटर था और चीटर्स की फाइट हुआ करती थी पूरे मैच में। लाइक हमारा ऐसा काम था ना कि हम छुप के बैठ जाते, जितनी ज़्यादा प्लस मिल रही उतनी ले लेते हैं, बाकी जो चीटर्स है वो ना पूरी प्लस वगैरह लेके जाते थे और एंड में है ना हम लेजिट बंदे से बहुत कम ही मरा करते थे, हमेशा हमें चीटर ही मार के जाता था। एंड मेन चक्कर ये था ना कि गाइस हमारे पास कोई भी रिकॉल नहीं था, तो रिकॉल अगर होता तो हम भी एक रिकॉल में हमारा रश करके खेल लेते, दूसरी रिकॉल में थोड़ा सा कैंप कर लेते। लेकिन अभी तुम्हें पता है कि तुम्हारे पास तीन तीन रिकॉल्स आ चुके हैं इस वाले मोड में। एंड रिकॉल भी छोड़ो गाइस, अभी तुम्हें रिकॉल करना भी नहीं पड़ता है, तुम ऑटोमेटिकली कार्ड के थ्रू रिकॉल हो जाते हो। जब शुरू में रिकॉल आया था ना गाइस, तो ये ऑटोमेटिकली रिकॉल वाला सिस्टम हुआ नहीं करता था, सभी लोग रिकॉल टावर पे ना कैंप करके बैठ जाते थे कि अभी कोई रिकॉल करने आएगा ना तो उसको मार देंगे, तो वहाँ पे ये अलग दिक्कत थी। लेकिन अभी क्या होता है ना, मस्त तुम इजीली रिकॉल हो जाते हो ऑटोमेटिकली, तुम्हें तीन तीन रिकॉल्स मिल रहे हैं। ऐसे में करना कुछ नहीं है, जो तुम्हारा फर्स्ट रिकॉल है उसे तो एकदम मतलब ऐसा समझो कि इसमें तो तुम्हें रश करके ही खेलना है, जितने किल्स मिल रहे हो उतने किल्स उठा लो। यहाँ पे किल्स अगर तुम ज़्यादा करते हो तो तुम्हें अच्छी खासी प्लस भी मिलती है। एंड रिकॉल में अगर तुम ज़्यादा मार के खेलते हो तो तुम्हारा कॉन्फिडेंस भी थोड़ा सा बूस्ट होगा, तुम्हें अच्छे किल्स मिल जाएंगे, तो तुम्हें दिक्कत नहीं होगी, बाद में केडी मेंटेन रहेगी। तो सिंपल सी बात ये है कि गाइस देखो, शुरू से तुम्हें खेलना तो ऐसे ही है कि मेरे पास एक ही लाइफ है, और एक ही लाइफ अगर तुम समझ के खेलोगे ना तो जो तुम्हारा रिकॉल है ना वो तुम्हें बस काम ये आएगा कि तुम्हें ना सेकंड चांस मिल जाएगा। अगर तुम फर्स्ट रिकॉल को ऐसे समझ के खेलते हो ना हमेशा कि भाई अभी तो रिकॉल है, अभी तो मर जाऊंगा तो कोई दिक्कत नहीं है, तो तुम है ना ज़्यादातर जो रिकॉल्स है ना वो ऐसे ही वेस्ट करने वाले हो। तुम्हारा जो फर्स्ट रिकॉल है उसे तुम फर्स्ट लाइफ ही समझ के खेलो। अब इसका मतलब ये भी नहीं कि कैंप करके खेल लो, हाँ भाई एक ही लाइफ है तो कैंप करके खेलूंगा। वहाँ पे जितने ज़्यादा हो सके ना उतने ज़्यादा किल्स करो, स्ट्रैटेजिकली खेलो। ऐसा नहीं कि अंधा ही रश कर रहे हो, कहीं पे भी कोई अगर नूब बंदा दिख रहा है तो उस पर अंधा घुस गए, नेड करे बिना घुस रहे हो, मॉली नहीं यूज़ कर रहे हो, ये सारी चीज़ें तुम्हें नहीं करनी। और इनके ऊपर ऑलरेडी मैंने Tips And Tricks बना रखी है कि तुम्हें कैसे पुश करना है, कैसे तुम्हें रश करना है, कैसे तुम्हें होल्ड करना है, तो वो सारी वीडियोज़ भी तुम देख सकते हो। बाकी अगर मैंने कुछ भी चीज़ मिस करी हो तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बताना। एंड अगर तुम्हें अभी तक वीडियो पसंद आ रही है तो एक लाइक ज़रूर से कर देना। एंड अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लो। बाकी ऐसी वीडियोस मैं यहाँ पे डालते रहता हूँ। एंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय। एंड बाकी तुम जो भी है ना CONQUEROR देखना चाहते हो ना, रैंक पुश वगैरह, उनकी वीडियोस में डालता हूँ, डेली गेम प्ले वगैरह, तो वो भी देख सकते हो। बाकी या मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, love you guys, keep grinding.